अब नमस्कार दोस्तों मैं सुसील गुमार आपका अपने यूट्यूब जल यह ग्यान पर हर्दिक स्वागत करता हूँ तो देखिए जितने भी जो हमारे स्टुडेंट्स है और वो टिजिंग एक्जाम्स की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशकपरी है वो खुशकपरी क्या है इसके उपर हमारी चर्चा रहेगी तो यह है कि कि डी ट्रिपलस बी ने अभी एक नोटिफकेशन आउट किया है ठीक है और उसमें करीबन अड़ सट सो चैसी पोस्ट है कितनी पोस्टें में अड़ सट सो चैसी पोस्टें है उन पर हम बारे बारे से डिस्कस करेंगे तो देखिए अब देखिए टोटल पोस्ट्स है वह और सट सो चैसी है अजर सो चैसी पोस्ट्स है इसमें देखिए टी आर्टी की भी है और ऐसोड़स पियर सट ठीक है पियर्बब की पोस्ट्स है वह कम है कितनी है 500 व्प पोस्ट्स हैं कि 500 पोस्ट हैं पी एटी प्रटी की है वो ज्यादा पोस्टी है 636 पोस्ट है अधर 636 पोस्ट है वो किस की तीजिटी है अब देखिए जो हमारा पी आर्टी है इस पर हमारी बात करेंगे हम ठीक है तो देखिए PRT है वो computer best होगा क्या होगा भी computer best exam होगा और Mr.PPE के दो प्रकार की पौस्टेग हैं लगju IOE डियेकर ंडींट स्टेयं है ठीक है एज देखिए प्यार्फी के जी एज है वह थार्टी इयर्स कितनी हमी थार्टी इयर्स है ठीक है और जो हमारे कॉंट्रेक्ट बेस्टीचर होते हैं यानि एड़ोग टीचर जो दिल्ली में होते हैं उनके लिए रिलेक्सेशन है वह कितना इयर्स का रिलेक्सेशन है ठीक है और सेस्टी को भी पांच साल की छूट है अब देखिए सेस्टी है वह पूरे देश में एक ही होता है तो इसकी कोई दिक्ट नहीं है लेकिन ओबीशी का है वह दिल्ली का होना जरूरी है जुक्षिक है उनीज़ तो टिरान में की वर्ट लिस्ट में इसका भी नाम होगा ऑ विची में वही कांट होगा ठीक है अब देखिए एक्जाम फॉर्म कब बरे जाएंगे 25 मई से स्टार्ट हो जाएंगे 25 मई से स्टार्ट हो जाएंगे और 20 जून तक चलेंगे 24 जून तक चलेंगे ठीक है और इसकी जो फीस है वो हमानी है सो पर फीस रहेगी ठीक है अब देखिए इलिजिबिल्टी क्या है क्या हम इस पर बात करते हैं तो देखिए जो इलिजिबल है वो कौन होगा तो देखिए 12 की होनी जुरूरी है खेवी 12 की बीटीचिंग का लिपलमा होना जुरूरी है अब इसमें बीट वाले कांप menor य involve उसकी गेंगें वह उसमें डुस मारthe मध्मि CH न न है टिक है बियरेट और बियरेट वाले एक कंप्लीट होना चाहिए तभी हम प्यार्ट का फार्म भर सकते हैं फिर देखिए हम बात करते हैं नर्शरी टीचर की इसके बाद करते हैं नर्शरी टीचर की हुआ है अब देखिए नर्शरी टीचर के लिए एंठीडीटा पॉस्ट किया होना अवजञत है ठील और यह दो किया होना जूता था बन्हें नहीं everywhere पोस्ति हैं वो कम ही है 74 पोस्त से हैं बैठीक है और दिल्ली गोर्ड भी इसी सी का पोस्त करवाता है वो अगर किया है तो चल जालेगा है ठीक है हमने बात कर दी अब देखिए टीजीटी के लिए उम्र की बात हमें करते हैं अब हम बात करते हैं पीजीटी के लिए उम्र की इसके लिए अभी 32 एयर से है ठीक है और इसमें है अब हम बात करते हैं नेगिटीव मार्किंग है या ने नी इस पर भूलते क्यूशने उचाजाता है तो इसकी वन फोर्थ है वह नेगिटीव मार्किंग रहें ने रहें की ठीक है और 200 200 नमबर का पेपर हैं कितना नमबर का पेपर हैं पेपर ए है वह 100 नमबर का है और पेपर बी है वह भी इसमें आएंगे फाइफ सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं जी एस है इंग्लिश है रिजनिंग है मैथ है इंग्जी है जर्नल अवैर्नेस है हिंदी है टो यह हारे सब्जेक्ट से रहेंगे ठीक है और पेपर भी हैवो कौन सा होगा गया और पेड़ागुजी भी आ तो DSSB की website है वो देखिए ठीक है यह तो जैसे www लगाते हैं वैसे ही सर्चिंग में का है ठीक है और फिर हम बात करते हैं इस पर नाकर हमें फॉर्म है वो अपलाई कर सकते हैं और फूर पर हमारी फीज रहेगी और देखिए अगर आप टीचिंग एक्जाम्स की जारे करने चाते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइप जरूर गर देखिए यह बहुत ही बड़ी ओपर्चुनिटी है इस लोगडम में अगर दो महिने बन रहता है तो हम अच्छी त्यारे करके अपना स्थान सुनिश्चित कर सकते हैं दिल्ली बोर्ड में यह तो एकदम बहुत ही फेर काम होता है यहां पर और जब भी पेपर होगा तो एक पेपर क होलता है जो हमारे लिए बरड़न नहीं है सिर्फ एक पेपर देंकर हम ना ही इंटरिव्यू है और को यह और पंग है तो हम क्या कर सकते हैं भी अपने शुक्ती कर सकते हैं और टीचर और प्हुंचपकी अगर आप चाहते हैं तो चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें ताक पंग्स के देने बाद